Hello दोस्तों, आपका स्वागत है मेरी YouTube चैनल पर तो आज हमारे साथ है चैनल पर जतिन जिन्होंने अपनी B Pharmacy पंडित बीडी शर्मा Health and Science University से की है जो की हर्यागा में तो आज हम उनसे पूछेंगे अगर किसी को वहाँ से M Pharmacy करनी है तो ये उनिवस्टी कैसी है और आपको साथ ही साथ बता दूँ कि उनके बैच में 47 स्टुडेंट थे B Pharmacy के इसमें से 35 स्टुडेंट ने जी पैट के लियर किया था है नहीं हम जतीन से तो हेलो जतीन हाओ यू इंफाइन से अपने अपने अपनी बीफर्मेसी की है पंडित पीडी शर्मा Health and Science University से राइट तो आपे M Pharmacy के कौन-कौन से इपाट्मेंट है और दोनों में कितनी सीट्स हैं टोटल सर्व इस सीट्स हैं तो फार्मा सिट्स हैं पांच-पांच ही है बस तो अगर किसी को आपने एडमिशन चाहिए तो उसको कितना रैंक अचीव करना होगा कि वहाँ पे उसे एडमिशन मिल जाए या वो उनिवस्टी अपना कोई एक्जाम कंड़क्ट करती है जो वहाँ पे M Pharmacy कर रहे हैं तो उनको वहाँ पे सिटिक्स रिलेटेड जो रिसर्च फेसिलिटीज है वो प्रॉपर मिलती है या या सर एक्चुली इस उनिवरसिटी आसाइन तो इसे प्लेस्मेंट होता है कुछ स्टूड़न कोई कंपनी आती है या नहीं? तो आपकी नोलेज में आपके सेंगर में कोई थे जिन्होंने ओफ केंपस कहीं किसी कंपनी में जॉप ली हो? देर वस वन सेनियर वो गोट प्लेस्में इन नॉवार्टेस और राउंट 4.5 लाग पकेज क्या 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 वहां पे ऐसा है कि स्टूडेंट को वहां पे ज्वाइन करना चाहिए पर निद्बीरी शर्मा हैं साइंस अइन साइंस इनुनिवस्टी स्टूड़न कोई पर निद् जा निद्ध कोई फीर्जी वन स्टूड़न कोई प्रेस निदियु अइन निद्ध कर सेमुठीं होस्तूरम थालेट सब्सक्राइब विख मुझे ए रूंब हुट आपने वहें से किस्रीट जर्म ग्मशिंट का है तो वहां पर बवीत तूडेच की स्टूद के B Pharmacy and Succeeds for Lead Program. और GPET का एक्जाम कितने लोग लोग लिया था? 45 स्टुटेंट और कितने स्टुडेंट उसमें से क्लियर हुए था? Around 35. तो मतलब वो क्या टीचिंग अच्छी देते हैं, B Pharmacy में अच्छी तरह से पढ़ाते हैं या स्टुडेंट ने अपने आप से प्रिपरेशन की थी? Sir, for B Pharm level, this university is the best in the whole Haryana. Okay. As students get laboratory exposure as compared to other universities, which they are lacking in those facilities. But this university is equipped with most of the facilities which are required for a B Pharm graduate. And how was your rank? Sir, 102. GPET के लिए आपने कोई कोचिंग लिए थी किसी तरह की? No, sir. I did self-study. क्योंकि काफी student मुझसे पूछते हैं कि अगर self-study करनी हो और GPET क्लियर करना हो, तो कैसे preparation करनी चाहिए? अपने कब शुरू की थी GPET को माइंड में target रखते हो उसके लिए preparation? Sir, I started in fourth year itself. Then, but I spent four months proper hard work I gave. I devoted myself to that time. Okay, मतलब अगर कोई भी student five or six months अच्छे से devote करता है, तो उसका GPET क्लियर हो सकता है. Yes, sir. Yes, sir. But यह नहीं होता कि आपने कुछ-कुछ पहले पढ़ा हो, आप कैसे student रहे हो? As an average या class में बहुत talented? यह भी हो सकता है कि आपने पहले से बहुत कुछ पढ़ रखा हो. थोड़ा थोड़ा थोड़ा. Yes, sir. 4 to 5 months will suffice for only those who have read all the semester's slavours well. Otherwise, it would be difficult for them to cover GPET slavours. I was above average. I used to get first or second rank among our classmates. So, you are not average. You are a talented student then, right? If you are first or second in a class. Yes. Right. Okay. That's why you go to a school also. And you, को किसी को अद्वाइस करना हो? कोई भी फार्मेसिका स्टुदेंट आपका जुनियरी पूछे आप से जतिन की आपने कैसे preparation की थी? कौन कोंसी book follow की थी? So, like, आपने सुटिक्स के लिए कौनसी book follow की थी? Some book like Pearson and Piyush which provides concise short notes which are much beneficial for the GPET exam. Okay. So, मैंने इससे पहले भी काफी स्टुदेंट के साथ इंट्रेक्ट के है. उन्होंने ये बताया है कि Pearson and Piyush पढ़ते हैं वो competitive examination के. For GPET, it is best. Yeah. So, आपने इसके new edition पढ़े थे और old edition? It's a new edition. 2019, I referred it because there was some content but I downloaded the previous year question papers from online website and one more point is there if anybody is taking coaching from our class then we can refer to his notes and they will surely not deny it to us for that. It will enhance our knowledge for GPET preparation. Now, where are you currently? I am in IIT-BHU. So, where are you from? Pharmaceutical Chemistry. Okay. So, आपका IIT-BHU के competitive exam में क्या रहेंग था? 34. So, IIT-BHU के exam के लिए आपने कुछ एक्स्टा preparation की थी या just GPET का ही स्लेवर सुफिछेंट Sir, for IIT-BHU I would prefer to read our basic books for example class 11, 12 chemistry books they were very helpful for IIT-BHU entrance exam preparation and then we must go with the GPET IIT-BHU का exam आपने दिया नाइपर का भी exam दिया था आपने? No, sir. Okay. Any reason की नाइपर का exam नहीं दिया? Because of IIT and tech Secondly, its four species as affordable as compared to NIPER Okay. NIPER the four species is quite high. And last thing IIT-BHU का exam difficult होता है या GPET-Cा exam difficult होता है? Sir, question-wise IIT-BHU entrance exam was easy as comparison to GPET but once fundamentals are not clear then it would have been difficult for them to clear Okay. So IIT-BHU के exam में basic question ही पूछे जाते हैं Right? Yes, sir. Okay. So thank you Jatin for this wonderful information about Pandit Bedi Sharma University and आपने कैसे self-preparation से ये exam clear किया?